अए तो बाद बॉर्स आप पे लास्टेशिन को अफ़ करते हैं लेकिन काफी से बादो आनलाइन आएंगे राधि दिखाई देगा जिस्ट्स टैम पर आपने इस परीज किया होगा तो आगे वीडियो मा बताइंगे कैनसे आप इस feature को on कर सकते हैं और कैसे इसका यूज करेंगे तो वीडियो पर बने रही है और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड बैल आकन को फ्रेस कर देना ताकि आने वाली इसी परकार कि वाटसप की टीप सेंट्रीक फीडी आपके लिए मैं ला आता रहूँ हो ज़ादर आन मैशन करते हैं यूक उसे इस देर श्टार्ट करते हैं तो इस 3. पे आप किलिक करेंगे और यहां से चले जाएंगे GB सेटिंग पे जैसे कि मैंने वीडियो में आपको पहले भी बताया था कि यह सिर्फ आपको GB WhatsApp पे देखने को मिलता है यह फीचर तो दोस्तो पहले ही नंबर पे आपको मिलता है Privacy and Security का Option इसे यहां से हम जो है इस सेटिंग पे चले जाएंगे जैसे सेटिंग पे जाते हमें पहले ही नंबर पे देखने को मिल जाता है Hide Online Status देख सकते है Please restart WhatsApp for change to take effect अगर दोस्तों आप इसे जिस टेम पे भी यहां से on करेंगे आपका जो लास्ट इशीन होगा वो सिर्फ उसी दिन का दिखाएगा इससे क्या होगा कि आप डेली वाट्सव पे Online आएंगे बट आपका लास्ट इशीन पुराने दिखाएगा पुरानी डेट को दिखाएगा चाहे आप एक महीने तक इसे यहां से आफ नहीं करेंगे तो तो जैसे कि मैं इस तरह से इसे आउन कर लेता हूँ अब दोस्तों क्या होगा कि अगर कोई भी मुझे मैसेज करेगा उसके बाद मैं एक दिन के बाद यहां पर Online आता हूँ लेकिन मेरा लास्ट इशीन पिछला ही दिखाएगा तो कैसा लगए फीचर आपको जरूर बताए कमेंट कर गया अगर कोई भी प्रॉब्लम कोई भी दिक्कत हो तो आप मजे इस्टेग्राम पे मैसेज करें वहाँ मापका सॉल्यूशन जरूर बताओंगा जो भी आपको प्रॉब्लम हो रही होगी तो आप अपने जीवी को लास्ट इसन फ्रीच कर सकते हैं लाइप झाल झाल